मेरे दर्सको नमस्कार दर्सको निश्वी जोतिस में आपका स्वागत है दर्सको सबसे पहले तो मैं आपको बड़ा धन्वा देना चाहूंगा कि आप मेरे वीडियो बड़ी उस अच्छा से देख रहे हैं आशा करता हूं आगे भी देखते रहेंगे दर्सको आज के इस वीडियो में हम बहुत पहले महत्पूर विचार कर रहे हैं सबसे पहले तो हम आपको एक योग ऐसा बताते हैं कि हर आदमी को ये इच्छा होती है अग जीवन साथी कैसा मिलेगा आप आज के आधुनिक में चैए आप नेट के तरू ढूंडे हैं या शादी.com से ढूंडे हैं या किसी रिस्षदार के तरू जैसे पहले ढूंडा जाता था ऐसे ढूंडे हैं आपका जीवन साथी ढूंडने की प्रकरिया कैसी भी हो लेकिन जो जोती सास में बताया गया ह है आपका जीवन साथी वैसा रंग स्व्भाव का मिलेगा बताने को तो जीवन साra粉 के में बहुत कुछ है कैसा मिलेगा जैसा मैंने पहले बताया था आपका का जीवन्साती कहा मिलेगा आप कहा बरात लेकर जाएंगे किस दिसां में जाएंगे आज के विशय में हैansen के आधार पर आपका जीवन्सातीृ का रंग जका प्श का स्वेभाव कैसा होगा उसके बाद करने कि गया है लगनेस र문ुंप नमव भाव में है और नमव और दसम भाव के स्वामी की करमेश और भागेश की यूति धन्स्तान पर है और ऐसे जातक ने अपने आज एकवा छेत्र में उत्रुष पलता प्राथ की विद्वान है और तेजस्वी है तो आज का विशह है गंग रूप स्वभाव कैसा होगा ज लगन यहां पर कोई भी हो उससे कोई अभिप्राय नहीं है लगन लगनेश जातक का प्रिधिनरी करते हैं इससे ठीक विप्रित जिसा में सब्तम भाव जाता है सब्तम भाव हमारे जीवन साथी का भाव है सब्तम भाव जीवन साथी का भाव है चे प्रूस हो इस्तरी हो द अलग-अलग किसी के लिखे हुए है, मेरी कुल्ली में कोई दूसरा होगा, आपके में दूसरा होगा, तीसरे में किसे होगा, तो सवाल यह है कि जहाँ पर अंक लिखा है, वह रासी है, अब मालिया यहाँ यहाँ पर आपके कुल्ली में, यहाँ पर मेश लिखा है, तो सब कम भाव में मेश रासी होगी, मेश रासी के प्रभाव से जीवन साथी गोरवन का मिलेगा, अच्छा रंका मिलेगा, ऐसा जैसे कि लालोल पिला मिला दिया जाता है, गोरवन मिलेगा, पर उसका स्वभाव, मंगल का जैसा होगा, थोड़ा सा उग्र स्वभाव होगा, क्योंकि उसके स्वामय मंगल हैं। अगर यहां पर दो लिखा है मैं तो उसको विर्षप लासी कहेंगे। विर्षप लासी का स्वामय शुक्र होता है। गज़रवन तो होगा! उसका शुकवन भी होगा। और वो है बहुती सोफ्ट होगा भोतनी नर्म सभाव का जीवन साथी होगा चे कन्या हो या प्रूस हो चे आप किसी का भी देख रहे हैं आप चे लड़का ढूंडें इस लड़की ढूंडें वह मतलब है जीवन साथी से यहां पर अगर तीन लिखा होगा तीन मिथुनासी है और मिथुनासी के स्वामी तो चार गसको चन्रमा की रासी है शीतल सभाव मधूरता की कमी नहीं सुंदरता की कमी नहीं अती सुंदर हमारे जोती समय तो बताते हैं यहां पर वैसे भी सब्तम भाव में चन्रमा कोई रासी भी हो तो उसका वी जीवन साथी सुंदर मिलता है अती सुंदर ऐसा आपका जीवन साथ ही मिलेगा जहीं पर यहां पर अगर सिंग रासी वो पांच नंबर लिखा हो तो पांच रासी सिंग रासी को डिनोट करती है उसके स्वामी तो सूर्य है सुन्दर तो होगा गोनवन भी होगा पर उग्र सभाव तेजस्वी जरूर होगा अब बात करते हैं यहां पर यहां पर बात करते हैं चुष्वामी शुक्र है और सुन्दर होगा गोन वर्होगा और सुन्दर LOL होगा और्सरीर की आकर्ति भी सूववखित होगी क्योंकि उसके स्वामी शुक्र है अब बात करते हैं यहाँ पर विर्षिक रासी विर्षिक रासी के स्वामी मंगल है गोर्वन तो होगा थोड़ा सा उल्प सुभाव होगा क्यों मंगल का भी अशर उसमें मिलेगा अब बात करते हैं यहाँ पर धनुरासी धनुरासी नो नंबर को धनी रासुका जाता है गुर नमबर रासी मकर की रासी है मकर के स्वामी शनी है ऐसा जीवन साती ऐसा आपका जीवन साती जिसकी कुली में है मकर रासी हो तो ऐसा जीवन साती उच्छ अभिलाशी होगा कोड़ी भी काम करने की उसकी उच्छ अभिलाशा होगी थोड़ा सावला कलर होगा गोरा होने वाली बात नहीं है अब बात करते हैं यहां पर कुंब रासी जो की शन्य की रासी है। दरसको स्नी की राशी में अन् dipping विचार होंगे खोज करने वाले विचार होंगे शुलर होगा और उसका कलर गोरा तो कोई मतलब नहीं थोड़ा साथ नहीं उसका मैं एक सेंपल ही बता दू आप किसी को बताना मत वो मेरे जैसा होगा पक्ते रंका होगा काला होगा लेकिन बुद्धिमान होगा विवेक सील होगा अब बात करते हैं हाँ पर मीन रासी मीन रासी तो गुरू की रासी है ज्यालू प्रोपकारी कारे से भड़ा हुआ सबाब होगा दर्सकों यह देशकाल प्रस्तिती के हिसाब से चेंज बदली हो जाता है क्योंकि जब बालक इन्वार्मेंटल में पैदा हुआ किस वातावर्न में पैदा हुआ कि जलवाई में पैदा हुआ उसका भी असर होता है और ग्रहों का भी असर होता है तो वह असर ह तो देश काल प्रस्ति जलवायू के आधार पर भी होता है सहाधान तोर पर मैंने आपने भारत वर्स में यह राशी के परभाव से आपको समझदार और रंग और सुभाव रताया अब बात करते हैं एक कुणली की जिसमें की प्राकर्मिय विद्वान भागवान तीजस्विय करते हैं जाटकर जनम सोलें एक उन्नी सोल सट को कुर्शन पर पुष्चर एक मंगलवार को हुआ जनम के समय पर धनुलगन एक द्यूट लेकर वराजमान था लगबन दो के करीब था हुआ के वह थी हाभ में मकर रासि में बुठ बारए डिवर बीग्रिय हो सूरी टीरे कि व्राजमान है मंगल तिरित भाव मैं कुम्राची में है क्योंकि सितिरे दसकों धनुलगन की कुल्डी है धनुलगन वालों के जातकों के विचार दार्सिनिक होते हैं इनमें आस्तिकता कूट कूट करते भरी रहती है यह सहजी दूसरे लोगों पर विश्वास कर देते हैं और लोग बागे इनकी सादगी का अनुचित लाब भी देष विदेष में उसकी घ्याथी बहनती है और मंघल प्राक्र में देखे है गुलु को रहाएं नहीं ब्लवर्न भाव को और दुत और सूरे की युटी दसम भाव के स्वामी से सूरे की इतुर सब्टम्भाव के स्वाई सिर्व मानी जाएगी तो यह भागेश और करमेस है क्योंकि बुद्ध की मुल्टिर को अरशी जह सम्भाव में है दिट भाव में सूर्य बुद्ध के युति होना ऐसा जातक आजिका में अपने काम में अपने काम में अपने रुजगार में उत्कृष्ट सफलता प्राप्त करता है धनी बनता है और मानी बनता संबान मिलता है क्योंकि करमेश और भागेश की युति धन भाव में है और आज की यूग में धन पांच दिए लेकर बठाओ यहां पर बुद्ध और सूर्य की इस्टिती है बुद्ध और सूर्य की उसके ऊपर द्रिष्टी है शद्रमापर तो बुडविद्ध का ग्यान बनेगा लाब की प्राप्ति होगी ऐसा जाता ग्यान वाला बनेगा अब बात करते हैं मंगल की दरस मंगल चटे भाओ को देख रहा रोग को बबा देगा सट्रू सामने मोहनी उठाएंगे क्यों कि मंगल सेनापती है शकर शूक्र बात करते शुक्र की छटे भाव का सामी है और एकादस भाव का सामी है धनुल अगन के लिए शुक्र परंपापी माना जाता है तो छटे से छटा असुभ हो जाता है लेकिन शुक्र की धनुल अगन के लिए शुक्र परंपापी होता है छटे से छटे का सामी होता है लेकिन शुक्र की द्वादस भाव में अच्छी इस सब्सक्राइब होगा और कमजोर होंगे ऐसा जातक कमजोर घर में पैदा होने के बाद भी उचा उठता है धनी बनता है तो शुक्र यहां पर धन दिलाता है अब बात करते हैं शनी की दर्सको शनी वित्ते भाव का सामिय और तुर्त भाव में है शुक में थोड़ी बहुत कम होगी गुरु उसको समाल रहा है इसको यह कमी की बात नहीं और रहें है रहें सब्तम दिल्श्टी दसम पर रहें वर्य उचा उठाएगा वह शाय में उचाउखाएगा क्यों कि कालपृस की पुल्ली में शनी दसम भाव का स्वामी होता है ओ दसम भाव को देख रहा मित्र रवायों से देख रहा है उचरा उधाएगा जसम दृष्टि से लगन भाया पर बिमारी देगा कुछ तकलीबेगी पर को music नहीं कि गुरु अरशी को complete एसuck भी पर्भाव जो कारक है उचरा उठाएगा दर्सको सुझाय से इसलाब राओ पर ना पर शनीर केतू का प्रभाव और पंच्छम भाव पर गुरू का वी प्रभाव हो तो ऐसा जातक घ्यानी बनता है लेकिन किस छेत्र में ग्यानी बनता है यहां पर राओ और शनीर केतू, उस computer के कारक हैं computer के कारक है computer में जातके ने इंजिनिरी पास की उसके बाद गूर ग्यान M.B. पास की कि गूर ग्यान चद्रमा से मिला उसका मिला तो computer में टेक्निकी सिक्षा प्राप्त करने के बाद M.B. किया और आज एक उच्छ स्थान में खुद के उद्डोग चला रहा है प्रितिष्टी एसन और उस लोगों को उसने रोजगार दिया हुआ है उसके पास प्रितिष्टा की कोई कमी नहीं और एक अच्छा उद्डोग पती बन गया है इंजिनिरिंग और M.B.A. करने के बाद अब इसकूली में देखिए साधान तोर पर सब्सक्राइब कौन सी रासी मैंने आपको बता दिया लगनेस नवं भाव में मंगल की दिश्टी मैंने आपको बता दिया करमेस और भागेस की यूति अच्छी सफलता धनी बनाती मैंने आपको बता दिया चन्ना बूर ग्यान का मेना बता दिया साधान तोर पर समझो लगनेस गुरू नवं भाव में है पंचमेस मंगल से द्रश्ट है क्यों मंगल पंचमेस है और गुरू की इनकी आपस में सब सब्सक्तन दोगा एक दूसरे को देख रहे हैं मंगल प्राक्रम और धनी बनने का योग बन गया अस्तम में चंद्रमा बुद्र सूर्य देखें गूल ग्यान जा तक के पास गूल ग्यान का भंधार है और जा तक अपने ववशार में प्रगतनसील है दुर्सको आज की इस वीडियो में मैंने आपको पहले कई आदमियों के फोन आये मेरे क जिग्याषा वुर्पन की कल्फ तीनिचा ली जाही थीं आख हमारी गुडिया को कैसा मिलेगा कैमलेगा हम न विला कोई बात हम सभी को बता देते हैं का आपको जीवन साति कैसा मिलेगा जीवन साति कैसा मिलेगा रासी के परभाव Amblin गोत पहले मैंने बताया रांशी के प्रभाव से कैसा होगा कैसा रंगरोप होगा क्या उसका विचारधारा कैसा उसका होगा उसके बार साथ होनहार जो जाकां तक है connect meком पाधा हुआ युट में बहुत के करने की मेरा आपको अच्छा लगा तो भी मेरा उट्साय के लिए आप कमेंट के फ़रा बताईए अच्छा लगा या बुरा लगा तो बुरा लिखे आप अपना सुझाव दीजिए ताकि आपके सुझाव मेरे को प्रगृत्ती में साहय कोंगे और दर्स को फिर कहूंगा अगर यह वीडियो आपका माग जिसन कर सकता है तो बाकी का भी कर सकता है आप इसको अपने सहग्यों के साथ भेजिए दर्स को बात और कहूंगा अगर जिसने मेरा चैनल सब्क्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्क्राइब करें ताकि मेरा भी मनोबल हुचा हो और इसी प्रकार में वास्ति कुलिया पढाकर आपका माग जिसन करता रहूं जिसु जोतिस नर्दाजी के तटके नजदीक है यहां परकाल सब दोस्प्रिदोस की पूजा की जाती जो उच्छु के वह पर कर सकता है तो शुजोति कन्या भाव के गुनमिलान बिना किसी सुल्के आसाम करने के लिए वर्चुप करके भेता जूर्ट आपको फाइदा उठाने की दर्स को फिर कोंगा मेरा वीडियो अच्छा लगा है अप्लाइक करें शेर करें जिसने चैनल सब्क्राइब मिया स सब्क्राइब में इनल्वान